हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। चलिए, तो फाइनली आपके चुनाव वगैरह भी हो गए हैं, रिजल्ट भी आ गए हैं। तो अब आपका जो grade 2 वाले हैं उनका नोटिफिकेशन आने वाला है, ठीक है। और हो सकता है ग्रेड 1 2 3 की एग्ज़ाम फिर नेक्स्ट एग्ज़ाम भी हो, है ना। अभी grade 2 का नोटिफिकेशन जो बचा है मेंस वाला वो बहुत जल्दी आएगा। तो ये बात इसलिए बता रहा हूँ कि आप लोग तैयारी अब शुरू कर दें, ठीक है, क्योंकि अब चुनाव भी हो गए हैं, है ना। तो अब हमारा काम है पढ़ने का, ठीक है, क्योंकि हमको चाहिए भैया नौकरी। आज मैं आपको बताने वाला हूँ 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट Phrasal verbs जो कि आपने पहले नहीं पढ़ी होगी लेकिन एग्जाम में पूछी हुई है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं पहली फ्रेजल वर्ब के साथ, ब्लैकआउट। ये कई बार अनसीन पैसेज में भी आती है, डायरेक्ट भी पूछ लिया जाता है। ब्लैकआउट का मतलब क्या होता है? ब्लैक का मतलब होता है अंधेरा, है ना। ब्लैक का मतलब क्या होता है? अंधेरा होता है। तो उसी से आप समझ जाएंगे कि ब्लैकआउट का मतलब होता है अनकॉन्शियस हो जाना, है ना। अनकॉन्शियस मतलब कई बार ऐसा होता है कि मान लो आप, अ, कहीं गिरते हैं रास्ते में, है ना, या मैं गिरा था एक बार, मेरी, मेरा पैर भी टूट गया था, तो उस समय में क्या हो गया था, अनकॉन्शियस, मुझे समझ ही नहीं आ रहा था, आवाज़ ज़रूर आ रही थी मेरे कान में, लोग आसपास के बातें कर रहे थे, लेकिन मैं हो गया था लॉस्ट कॉन्शियसनेस, मैंने मेरी कॉन्शियसनेस लॉस्ट कर दी थी, मतलब भूल गया था मैं कि क्या चल रहा है, है ना। तो एक तरह से फेंट हो जाना, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है, अ, चकरा जाना एक एकदम से, है ना, बेहोश हो जाना। तो ब्लैकआउट मोस्ट इंपॉर्टेंट, आपको याद भी हो गई होगी। दूसरा एक और फ्रेजल वर्ब आता है नॉड ऑफ। नॉड ऑफ का मतलब होता है जैसे कई बार अपन सो जाते हैं, है ना, कई बार क्या सोना ही पड़ता है, जैसे रात में सो जाते हैं। तो नॉड ऑफ एक ऐसी फ्रेजल वर्ब है जिसका अर्थ होता है टू फॉल अस्लीप, मतलब सो जाना, ठीक है। नेक्स्ट ब्रिंग डाउन। देखो फ्रेजल वर्ब में मीनिंग आप अगर थोड़ा सा समझ जाएंगे, आप यहाँ पे देखो डाउन, डाउन मतलब नीचे, जैसे कई बार आप बोलते हैं क्या बात है, थोड़ा आज डाउन डाउन लग रहा है थोड़ा सा, है ना। और एक होता है अप, ठीक है, तो एक होता है ब्रिंग अप, एक होता है ब्रिंग डाउन। तो ब्रिंग डाउन का मतलब होता है टू मेक अनहैप्पी, कई बार हम नाखुश हो जाते हैं, है ना, तो वो होता है आपका ब्रिंग डाउन। फिर देखिए चीयर अप, अब आपको ये भी पता होगा चीयर्स का मतलब क्या होता है। कई बार हम बोलते हैं ना चीयर्स, तो चीयर अप, तो इसका मतलब होता है बिकम हैप्पी। तो ब्रिंग डाउन का मतलब होता है बिकम अनहैप्पी और चीयर अप का मतलब होता है बिकम हैप्पियर। ये हैप्पियर जो है ये आपको पता है कॉम्परेटिव डिग्री है ना, हैप्पी, हैप्पियर, हैप्पीएस्ट। चलिए आगे बात करते हैं। नेक्स्ट आप देखेंगे कम अप विथ। अब कई बार ऐसा होता है कि कोई समस्या में मैं पड़ गया या कोई भी पड़ गया, यार कोई दिक्कत आ रही है, क्या करें, चलो किसी से पूछते हैं। तो हमने किसी से पूछा तो उसने बताया कि एक दो मिनट में बताता हूँ आपको, है ना। तो मैं आपको बताता हूँ, मतलब मैं सोच के बताता हूँ थोड़ा सा कुछ आइडिया, कुछ सॉल्यूशन, तो उसको हम बोलते हैं come up with. Come up with मतलब think about the solution, think about the idea. तो ये कई बार एग्जाम में पूछी जाती है, कम अप विथ।
ठीक है। चलिए एक और होती है get along with. Get along with, get along का विथ का मतलब क्या होता है? To have a good relationship, to have a good relationship with someone, with someone, किसी के साथ में अच्छे रिश्ते होना, मतलब हमारे रिश्तेदारों के साथ, बोले सर वो तो कभी नहीं हो सकते, पड़ोसियों के साथ सर वो तो और बिल्कुल भी नहीं हो सकते, घर वालों के साथ, हाँ घर वालों के साथ हो सकते हैं। तो get along with, I am getting along with my brother, मेरे और मेरे भाई के अच्छी पटती है, ऐसे बोलते ना हम, अच्छी जमती है, अच्छी पटती है। चलिए नेक्स्ट है कम अक्रॉस, या फिर आप कह दें रन अक्रॉस। कम अक्रॉस या रन अक्रॉस का मतलब क्या होता है कि meet unexpectedly, meet by chance. जब हम किसी से बाय चांस मिलते हैं, है ना, जैसे हमको पता नहीं होता है, या कई बार ऐसा होता है कि आप कहीं गए घर पे बिना बताए, है ना, और वहाँ अचानक से आपके पिताजी से सामना हो जाता है आपका, आ, क्या बात है, आ तू घर आ फिर बात करते हैं। तो I came across my father, मैं मेरे पिताजी से, यार मेरे को तो पता ही नहीं था वो यहाँ होंगे, है ना, बाय चांस मैं उनसे मिल गया। तो ये दो फ्रेजल वर्ब, कम अक्रॉस या रन अक्रॉस की बात, दोनों का मतलब एक है। रन इनटू अलग होता है, रन इनटू का मतलब होता है कोलाइड, टकरा जाना, है ना, जैसे कोई बाइक है पेड़ के टकरा गई तो वो होता है, ठीक है। आगे बढ़ाते हैं, इसके बाद में आप देखेंगे डू अवे विथ। देखिए डू अवे विथ का मतलब होता है किसी भी चीज़ को एलिमिनेट करना, अलग करना, या फिर इसकी जगह आप बोल सकते हो get rid of, get rid of, है ना, do away with, get rid of, या फिर आप बोल सकते हो एक और गिव अप, है ना, सबका मतलब एक ही होता है। वाइप आउट, ये सारी फ्रेजल वर्ब है और इन सबका अर्थ एक ही होता है। तो गेट रिड ऑफ का मतलब क्या होता है? एलिमिनेट करना, अलग करना, do away with, give up, wipe out, ठीक है। नेक्स्ट आप देखेंगे डील विथ। डील विथ का आप आराम से समझ जाएंगे। डील विथ का मतलब होता है हैंडल करना, है ना, कि ठीक है इस चीज़ को मैं डील कर रहा हूँ, तो डील के साथ में विथ लग गया, इसका अर्थ क्या हो जाएगा? हैंडल। देखिए क्वेश्चन एग्जाम में कहीं से भी आ सकता है, आप ये मत सोचना कि ये नहीं आएगा। अभी आपने देखा होगा ग्रेड 1 का एग्जाम दिया होगा आपने, 2 का भी दिया होगा, कैसे कैसे क्वेश्चन आए थे, तो जो पढ़ के गए उन लोगों ने निकाल लिया, ठीक है। जैसे आप लोग पढ़ के गए थे तो आप लोगों ने आराम से निकाल लिया। अभी मेंस में अच्छे से पढ़ के जाओगे तो निकाल लोगे, है ना। ये कोई उर्दू में तो लिखा नहीं है या चाइनीज़ में तो नहीं लिखा है जो आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, पर एक बार पढ़ने की ज़रूरत है, है ना। पेपर कभी कठिन नहीं होता है। देखो पेपर कठिन कब कहा जाता है, जब पेपर देने जा रहे हैं अंग्रेजी का और वहाँ आ गया मान लो चाइनीज़ में, तो उसको कठिन बोलेंगे। जब अंग्रेजी ही लिखी हुई आ रही है तो हमको पढ़ के जाना पड़ेगा, और सब आता है जो हम पढ़ के जाते हैं। ड्रेसअप तो आप समझते ही हैं कि wow what a nice dress up. Dress up मतलब वियर नाइस क्लोथिंग, जब हम अच्छे कपड़े पहनते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं ड्रेसअप बहुत अच्छा है आपका, ठीक है।
इसके बाद में आता है ले ऑफ। कई बार पूछी जाती है फ्रेजल वर्ब, ले ऑफ का मतलब क्या होता है? ले ऑफ का मतलब होता है जब कोई भी कंपनी या कोई भी बिजनेस किसी वर्कर के एम्प्लॉयमेंट को ख़त्म कर देता है, तो इसीलिए बोलते हैं कि यार इनको ले ऑफ कर दिया। ले ऑफ कर दिया मतलब कि हटा दिया, है ना, कंपनी से किसी का कर्मचारी को हटाना ले ऑफ कहलाता है। इसके बाद आप देखेंगे look forward to. Look forward to that means when you are excited about something, जब आप किसी चीज़ को लेकर एक्साइटेड हैं, है ना। जैसे अभी शादियां स्टार्ट हो जाएगी तो शादियों में जाने के लिए आप बहुत एक्साइटेड होंगे, बोले शादी में जाऊंगा, है ना, गुलाब जामुन खाऊंगा, फ्री में खाऊंगा, है ना। तो लुक फॉरवर्ड टू का मतलब क्या होता है, एक्साइटेड। फिर एक होता है लुक आफ्टर, ये मैंने आपको कई बार बताई है, है ना, बाकी की तो मैंने आपको बताई रखी है। लुक आफ्टर का मतलब होता है टेक केयर, ठीक है। अब आपके जो है, अब चूंकि एग्ज़ाम भी आने वाला है तो डेली वोकेबलरी के वीडियोस भी आपके अपडेट होना शुरू होंगे आपके कोर्स में, है ना। इसके अलावा देखिए, जिन लोगों ने अभी तक कोर्स नहीं लिया है grade 2 का, या जो लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि वैकेंसी आने दो फिर लेंगे नोटिफिकेशन, तो मैं आपको बता दूं कि नोटिफिकेशन आएगा उसमें ग्रामर तो आनी है, तो ग्रामर का मैंने कंप्लीट कोर्स करवा रखा है, ठीक है। इसके अलावा मैंने पेडागोगी भी कंप्लीट करवा रखी है, इसके अलावा Figure Of Speech भी कंप्लीट करवा रखा है। तो आप लोग कम से कम ये तो अभी पढ़ सकते हैं, और फिर भी आपको लगता है कि नहीं बाद में ही पढ़ेंगे तो बाद में आपके पास समय कम होगा, ठीक है। इसी कोर्स में जो कोर्स अभी आप ले रहे हैं, अभी कोर्स का प्राइस बहुत कम है, 999, ये 5 तारीख से आपका बढ़ेगा, है ना, 1499 हो जाएगा। तो कहने का मतलब ये है कि अभी आप लेंगे ना तो बाद में जो नई नया आएगा वो इसी में अपडेट होगा, आपको अलग से नहीं लेना पड़ेगा, ठीक है। तो आप layer 3 Education का ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा और वहाँ पर आप जाकर जो grade 2 का मेंस का कोर्स है वो ले सकते हैं। अगर आप प्री की तैयारी कर रहे हैं तो प्री वाला ले सकते हैं, या जो किसी अलग एग्जाम की तैयारी कर रहा है वो भी आपको मिल जाएगा, ठीक है। EMRS की कर रहे हैं तो वो भी मिल जाएगा, तो ये आप कर सकते हैं। इसके अलावा जिसको बुक मंगवाना है तो वो बुक के लिए ऑर्डर कर सकते हैं, ठीक है। इस नंबर पर आप मुझे व्हाट्सअप कर देना तो आपके घर बुक आ जाएगी। बुक अभी मंगवाने में फ़ायदा ये रहेगा कि समय से तैयारी हो जाएगी, ठीक है। नोटिफिकेशन बहुत जल्दी आ जाएगा, तो आप कोर्स लेके अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं layer 3 Education के ऐप पर, ठीक है। अब आपके वीडियोस भी नए अपडेट कर दिए हैं मैंने, जो कोर्स है आपका उसमें नए नए वीडियोस, नए नए चैप्टर्स के वो भी मैं अपडेट कर रहा हूँ, ठीक है। अब आपके वोकेब का भी वीडियो डेली आएगा तो ये भी आप देखते रहिएगा। Okay everyone, thank you, thank you so much.